हेलो और विल्कम टू कम्टीशन कॉम्मुनिटी आज हम लोग जिनरल स्टेडीज के जो सिग्मेंट है उसमें जोगरॉफी से अपने कलास को सुरू करने वाले हैं जोगरॉफी से कलास शुरू कर रहे हैं हलाकि कलास के दौरानी हम आपको कोस्न एंसर भी जो एक्ζाम में आये हैं उसको हम कवर करती हुए चलेगे मैक्सिमम जटना हो सकता है और उसके बाल यानि कलास के बाद आपको जो भी पढ़ाया जाएगा उसका भी आपको एक PDF दिया जाएगा question answer का ताकि आप उसको solve कर सके हलाकि ज़्यादा सारा ज़्यादा बात ना करते हुए हम ये बात करें कि हमारा topic आज का अक्छांस और देशांतर है और अक्छांस और देशांतर दोनों topic को हमने लिया है यहाँ पे ध्यान लखेगा एक बात को कि अक्छांस जो होता है न वो हमेशा जलवायू को बताती है यानि कि अक्छांस हमेशा किसको जो लोट करती है climate को बताती है जलवायू को बताती है किस तरीके से क्लायमेट को बताती है तो वह हम आपको थुरा सा समझायते हैं और फिर यहां पर ज़ीरो डिगिरी है और आप जानते है कि इसको तो इसको लिखते हुए चलेंगे अगर यह गलोब बना लेंगे अपने कॉपी में और साथ- एक्वेटर से अगर नौर्थ की तरफ ये साउथ की तरफ कहीं भी चलते हैं तो आप देख रहें कि जैसे जैसे हम उपर की तरफ चलते हैं हमारा क्लाइमेट बदल जाता है क्यों क्योंकि एक्वेटर के आसपास बड़ी गर्मी का छेतर है वह बहुत गर्मी होता है लेकिन ज रखना है कि लाइमेट लाइन की जलवायू को डिलंब करता है अब हम ये जिरो डिजिसको इकवेटर या विस्वत रखा कहते हैं हिंदी वाले बच्चे बिल्कुल परसान नहीं होंगे English वाले बच्चे बिल्कुल परसान तो जो पढ़ने के लिए आप अगर आराम से बैठे हैं तो आपको कोई तकलीफ नहीं होगा ने इंग्लिश वालों को तकलीफ और इंग्ली वालों को तकलीफ होगा बोड पे बीचो बीच से गुजरती एक रेखा इसको मैं लाइन लिग दू तो 23.5 इसको मैं बोलता हूं इन यानि कि Northern हेमिस्फियर में भारत है और इसको बोलता है करक रेखा यानि कि Tropic of Cancer यहाँ पर मैं Tropic of Cancer लिग देता हूं करक रेखा हिंदी में तो आप परसान नहीं होंगे ठीक है यानि कि मकर रेखा और यह करक रेखा है कैंसर है ठीक कोशी तरीके से अगर हम और उपर चलें तो यह है 66.5 यह 66.5 इस क्लाइमेट को मैं मिटा दूं तो यहाँ पर थोरा सा मैं मिटाने कर यह 66.5 है और इसको बोलते हैं Arctic Circle ठीक है Ja उपर में यह इन हैनिकि 90 डिगरी नौर्थ पोल इसको बोलते हैं और यह भी एस है इसको शाउठ पोल बोलते हैं। साउथ पूल नॉर्थ पूल यह रेखाओं का नामा करन है और यह आपके सामने में गलोव है अब इसको मैं थोड़ा सा अलग तरीके से इसको रेखाओं को ध्यान में रखेंगे एकजाम में आचा को सना आता है एकदम को सना आता है कि 23.5 करकर एखा किदर है नौदने में इस यह आपके पूरे गलोव को दो भागों में भाग बाठती है यानि कि उत्री गुलार्द और दक्चिनी गुलार्द यह बड़ा बेसिक पॉइंट है आप सब जानते होंगे लेकिन मेरा काम है बताना इसको बड़े आसान से समझेगा बड़े इत्मिनान से समझे हमको बिलक उत्री गुलार्द में है और कभी-कभी कोशन पूछ लेते कि भारत कौन से गुलार्द में है और देसांतर के हिसाब से बतायते हैं तो उत्री गुलार्द में है क्योंकि देसांतर के हिसाब से अब चुकि देसांतर में पढ़ा नहीं रहा हूं अभी तुलत पढ़ाऊंग अब यहाँ पर एक चीज मैं आपको उतादूं कि यह रेखाओ की बात हम कर रहे थे, कितने रेखाय होते हैं, यानि कि कितने अक्छान से रेखाय होते हैं, तो उसको मैं यहाँ पर calculate कर लेता हूँ, यहाँ पर देखिए, 90 डिगरी N, मैंने यहाँ पर लिखा, 90 डिगरी N, ऊपर वाले, और 90 डिगरी S, यानि कि 90 डिगरी S यहाँ पर लिखा, कितने हो गए, 180, 180, अरे भाई देखो, यह 0 डिगरी है ना, 9, 10, ऐसे बढ़ते हुए 90 तक जाएगा, ठीक उसे तरीके से 1, 2, 3, 4, 5, 4, 7, 9, 10, 3, 6, 7, 8, 9, 10, तो कितना हो गया, 180, अब अगर यह 180 हो गया, दिखान में रखिएगा, और बीच बाला 0 डिगरी, इसको तो गिंती किये नहीं, तो यहाँ पर 1 एड कर देंगे, तो कितने रेखा हो गई, 181, मैं बार बार जो अंडरलाइन कर रहा हूं, किताबों के हिसाब से अंडरलाइन कर रहा हूं, कुछ लोग ऐसा बोलते हैं, तो उसको वो डिड़क्ट कर देता हैं, यानिक उसको रेखा नहीं मानते हैं, तो जब अगर 90 डिगरी को आप रेखा नहीं मानते हैं, तो इसका मतलब है, कि आप इसको और इसको रेखा नहीं मान रहा हैं, तो दो रेखाओ को आप हो गई 179 तो अब यहां पर ध्यान दी जगा मैं यहां पर इसको इस तरीके से गोल घहर लेता हूँ औR इस तरीके से इसको गोल घहर लेता हूँ तो आपके अट्छान से रखाओ की संख्या कितनी हो गई या तो मिलता है वो मैंने आपको बता दिया कि 90 डिगरी दोनों को यहां पे हटा देता है यानि कि उसको कहता है कि वो रेखा नहीं बिंदू है इस बज़ा से दो को हटा करके एक सब्यायासी बतायता है यह किताबों में कहीं बताना कि एसा कीउ दिग गया तो वह इसलिए दिग यहां कि यहां पर क्या कर दिया गया तो कितनी रखाए वाँ टोटल गया है इस तरीके से बात को समझेगा और इसको इंपोर्टेंट अपने कॉपी में कर लेंगे साथ-साथ बनाती हुए चलिए गुलोब को भी नम्रिंग को भी और जो मैं बना रहा हूँ उसको भी चलिए दो देशांतर रेखाओ के बीच में 111 किलोमीटर की दूरी होती है यानि कि अगर ये एक चांस रेखा एक है और ये एक चांस रेखा दूसरा है तो इस दोनों के बीच में कितना दूरी होगा 111 किलोमीटर की दूरी होगा 111 किलोमीटर की डिस्टेंस होगा एकजाम में जल्दी से मैंने चीजों को मिटा दिया है और मैं आप चीजों को आगे बढ़ाता हूं ध्यान रखिएगा यह कैंसर है यानि करक रेखा है और यह मकर रेखा कैपड़ी कॉण है मकर रेखा इसके बीच के छेत्र को कहा जाता है उसन कट्टिवंध मैं यहां लीख देता हूं हलांकि आप उन बातों को जानते हैं कि यह बच्चे बच्चे को आपकोई चीज़े या दरर पॉठोल हो स्ट्रेवान जाएगा आप देख कर लेंगे चलिए तो उसनि कटिवंद या इसको बोलते हैं ट्रोपिकल जॉन ओसनि कटिवंद बोलते हैं अब उस क्यों बोलते हैं यह वी बात हम आपको बताएंगे सूर्ज के जो मुवमेंट है उसकी हिसाब से इसका नाम उसन कटिवंद रखा गया है तो मैं थोरा सा इस कॉंसेप्ट को भी रोकता हूं मैं बताऊंगा बस दो मियर्ट पहले नामा करन में कर लूँ उसके बाद करक रेखा से लेकर के और आक्टिक सरकल यानि कि सारे जाना च्यासर डिगरी इन तक के बीच का जो छेत्र है उसको क्या कहते हैं इसको बोलते हैं यानि कि इसको बोलते हैं और टेंप्रेट जोन temperate zone हिंदे इंगिस वाले बच्चे आ रहा है असान से समझ लीजिए मैं बोलते जा रहा हूँ ये भी उसन कटी बंद है यहां तक और यहां पे temperate zone temperate zone और Arctic Circle से लेकर South Pole और Antarctic Circle से लेकर North Pole दोनों ही पोल पे इसको बोला जाता है Freeze Zone यानि की Seat Cutty One यहां पर लिखता हूँगा Freeze Zone ठीक उसी तरीके जहां भी लिख दूँगा Freeze Zone आप चीजों को लिखते हुए चलेंगे क्योंकि मैं मिटाने मिटाओंगा भी किसले मिटाओंगा क्योंकि बोर्ट पर जगर नहीं होगा और मैं बताना मुझे में बहुत सारी बाते ही है तो मैं भीधना मिटाते हुए भी चलूँगा चीजों को तो ध्यान रखेगा ठीक आप लिखते हुए चलेंगे चलिए तो मैंने क्या कहा कि करक ररेखा से लेकर मकर ररेखा के बीच को Graph करक ररेका Latitudinal Line उपर की तरफ जाता है, उपर मतलब North की तरफ यह South की तरफ बढ़ता है, तो ये सितोषन में बदल जाता है, और South में चल जाते हैं, निपोल के आसपास चल जाते हैं, तो free zone में बदल जाता है, तो आप देख रहें किस तरीके से Latitudinal Line हमारे climate को बताता है, तो हमने आपको तो भारत का मतला हाफ जो जिसको इसको बोलते हैं आधा भारत उसली कटिवंद में है लेकिन नॉर्मली भारत की जलवायु जो है ना मौनसूनी जलवायू है, मौनसूनी जलवायू है, भारत की जलवायू, यह बात हम आपको परते हैं, परहते रहते हैं, चलिए ठीक है, आगे हम लोग अब बात करते हैं, देखिए, अब यह जो रेखाएं है, Cancer, Equator और Capricorn, इसके बारे में पोशन बनते हैं कि कौन ऐसा महाद महाद Abu और इसके लिए मुझे मैटाना जरूरी है और मेरेसाट बेखना शुरू कीजिए यह जीरो डिगरी है आप जान रहे हैं और इसको बोलते हैं एक्क्वेटर अब मैं एक एक चीज छोटे-छोटी बाते बताते हुए चलता हूँ आपको यह तो ओबर वीव था जहां पर एक बेसिक जानकारी थी अब बेसिक से थोरा सांदर चलते हैं एक्क्वेटर के आजस्पास का चहतर कैसा होता तो गर्मपर्देश होता है यह कंप्वेटर के आशसपास का चहतर के होता सायत अवंदश म समझति ध्यान रखेगा हलाकि लिखा हुआ वहां footnote आपको मिल-जाएगा लेकिन आप देखते वे चले तो यह बड़ा गर्म पर्देश है ब्राराम से देखेगा यह बड़ा गर्म पर्देश है और जब गर्म को कुशन है K器 जो विशुष रेहिए पर देश है या भूमद रेहिए परदेश है भार्स दुनिया में सबसे ज्यादा बर्षा कहां होती है और सन्य वायसे तो सबसे ज़या बर्षा जानते हैं कि भार्राच मौनि सल्हाम या जञा है तक गाड़ोखासि जतिया क्या होगा विश्वत रेखा दुनिया में सबसे ज़्यादा बर्सा किसके आसपास होती है विश्वत रेखा के आसपास होती है और यहां पर बहुत ज्यादा बर्सा बहुत ज्यादा तापमान होती है तो यहां की जो वेजिटेशन होगा यानि कि यहां के जो बन होगा और इसका सबसे अच्छा है क्जामपल है अमारा अमेजान का जंगल Amazon का जंगल जानते हैं, सबसे अच्छा एक्जामपल है हमारा, चलिए ठीक है, equator के बारे में हम बात कर रहे हैं, equator से अलग नहीं जा रहे हैं, equator के आजपास ही आपको doll drum का छेतर मिलेगा, doll drum, हला कि doll drum यहाँ पर बताना जरूरी नहीं था, यह climatic चीजों से लेकिन फिर भी मैं कुछ-कुछ बाते आपको बताते हुए चलता हूँ, क्योंकि एक्जाम का कोशन बन जाता है, कि doll drum चेतर कहां पाया जाता है, तो विश्वत रेखा के आजपास के चेतर ही doll drum पाया जाता है, यानि कि यहाँ पे 8 degree in से लेके 8 degree S के बीच के चेतर में क्या प बारा पढ़ाऊंगा, हाँ, एक बात आप समझेगी, जब हम जोगराफी पढ़ा रहे हैं तो एक एक चीज इतने बार आएंगे, कि आप बिल्कुल ही comfort हो जाएंगे, revision आपका मेरे class में ही हो जाएगा, revision करने के लिए घर जाने की जोगरत आपको नहीं पढ़ेगी, जब ज सबसे ज़्याद हो जाए, चलिए ठीक है, सबसे ज़्यादा बर्सा का स्थान है, सबसे ज़्यादा तापमान का स्थान है, तापमान ज़्यादा होने सवास्पी करन ज़्यादा होता है, बर्सा ज़्यादा होता है, तो यहाँ के जो लोग होंगे, वो काले होंगे, का पूरा अब यहां पर मिलेंगे फ्रांस इंग्लैंड जर्मनी ऐसे अब इतना ज्यादा लोगों का आना जाना हो गया है किसी कि स्टबस घुंप में हुजा कि दना में इसां चैनकी जो कहा कि जो और यहां पर यहां पर रहने वायों का रंग कैसा होता है comparatively यह white होते हैं यानि गोरे लोग होते हैं और जब genetic changes होते हैं तो बच्चे चितकबड़े पैदे होते हैं कहने का मतलब है कि बच्चे का जो एक नए रेस जन्म ले लेते हैं तो पॉइंट यहां पड़ यह है कि यहां पर रहने वाले लोग काले होंगे सामले होंगे होगा जैसे केन्या में या फिर हम स्रिलंका को सबसे अच्छा एक्जामपल मानते हैं क्योंकि आप जानते हैं कि मुथया मुली धरन और संकारा जैसे लोगों को सनज जसुलिया जैसे बैस्मेन को देखते हुए हम बड़े हुए हैं तो वह किस तरी की कलर का तो उसी से आप अ यहां पे अपचुकी तापमान जादा है बरसा जादा है तो बरसा के अनकूल खेती भी हो सकती है हलाकि जो खेती है एकरिकल्चर है जो फूड है वो पूरा-पूरा मानब बेभार पे निर्भर करता है तो मैं इस पर बहुत ज्यादा जोड़ नहीं दूंगा लेकिन जो क् सपोर्ट करती है क्लाइमेट यहां के डार्क कलर के लोगों को सपोर्ट करती है क्लाइमेट यहां का बहुत तापमान बरसा होने को सब्सक्राइब करती है और यहां क्लाइमेट मच्छर को भी पैदा होने में सपोर्ट करती है क्लाइमेट मच्छर जनीत रोग भी बहुत ज एकटर से ख्सक्राइब है नौर्थ की तरफ बढ़ते हैं राज कर्द थे यहां कि डार्फ गॉरे की बात नहीं कहा रहा हूं मैं comparison कर रहा हूं नौर्थ इंडियन लोगों की comparison में थोरे से color इनका डार्क होता है मैं काले गोरे का कोई भेद नहीं कर रहा हूं मैं बस climate चीजे समझा रहा हूं और ठीप उसी तरीके से जब भारत में आप कन्या कुमारी से उपर की तरफ चलेंगे यानि केरला से आप नौर्थ की तरफ आएंगे तो आपकी लोगों में बनावट भी आपको अंधर मिलेगा भारत में भी लो मोटे और भूमरायल टाइप को होंगे और खास करके नॉर्थ इस्ट के लोगों के बारे में अगर आप देखेंगे तो हां उनके बाल बड़े सिलिकी होते हैं लंबे होते हैं तो यह जो अंतर आपको दिखाई दे रहा है क्लाइमेटिक चेंजेज है और जेनेटिक चेंज के कारण बहुत सारे चीज़े बदल रही है तो उसको आप यहां पर नहीं लाएंगे यह बस मैं परकृति को पढ़ा रहा हूं परकृति क्या चाहती है चलिए ठीक है ठीक उसी तरीके से और अगर आप नॉर्थ की तरफ चल 15 माथा 14 होगा मैं European लोगों की बात पर देश में या इस लेटरी से लेकर के 66 66 and half या उसके उपर की डिग्री के लोग है मैं उसकी बात कर रहा हूं ठीक उसी तरीके से यहां पर भी मैं बात कर सकता हूं 66 and half इसके आसपास लोगों के बारे में ठीक है तो यहां के जो लोग के जीवन होगा वो बदल जाएगा यह लोग मांस ज्यादा खाएंगे सराब पि लेकिन परकिर्टी यहां पर यह सपोर्ट करती है कि आप गर्म रखने के लिए खुद को क्लाइमेट से लरने के लिए कुछ ऐसी चीज़ें करें कि क्लाइमेट की से आप सब्सक्राइब बना सके जैसे गर्मी दिनों में एसी चला लेते हैं आप अपने जलवायू से अपन परकिर्टिक है इस बात को समद रहें कि नें अ lugar होगों के झालोगों के क्लाइमेट को प्रावित करता है वह झोटा सा बताया तो कि और उपर अगर आप जाएंगे, यानि कि पूल के उपर चले जाएंगे, जिसको हम North Pole कहते हैं, या जिसको हम South Pole कहते हैं, तो यहां बर्फी बर्फ मिलेगा, बर्फों के बिल्कुल चादर बेचे वे मिलेंगे, यहां पर बिल्कुल कोई vegetation नहीं मिलेगा, अगर मिलेगा अगर बात बताते हुए मैं कुछ ऐसी बात बता जाता हूं, जो एक्जाम का कोस्टन होता है, तो इसको समभाल लेजेगा, ठीक है, तो इन चीजों को आप तो आप सा ध्यान से देखेंगे, यह equatorial line है, जो मैंने आपको समझाया, आप बार बार वीडियो को देखिए, अग एक्जाम के कोस्टन बहुत पुछते हैं, और मैं यहाँ पर आपको उसको solve करनाता हूं, तो मैं इसको मीटाता हूं सबको, और मैं आपको थोड़ा सा अलग तरीके से चीजों को समझाने कोसिस करता हूं, देखिए, यह zero degree है, यानि equator है, ठीक है, और यहाँ पर देखिए, यह 23 and half है, 23 and half in, यानि कि यह करक रेखा है, और यह 23 and half है, 23 and half is, यह मकर रेखा है, ठीक है न, मैं बोल रहा हूं, अगर आपको दिखाई नहीं देरा, तो मैं बोल रहा हूं, अपने copy में लिखते वे चले, और अगर आपको अपने copy में लिखते वे चलेंगे मेरे साथ, बहुत आसानी से समझेंगे अब देखिएगा यह क्या है कि यह जो च्छित्र है विश्वत रेखा का इसके आसपास यहां पर मेरे समझाने का एक तरीका है उसको बड़ा आसान पर समझेंगा 23 यानि कि 21 मार्च यह एक दिन है आप जानते हैं 21 मार्च एक दिन है और 23 सेप्टेमबर 23 सेप्टेमबर यह कोशन एक्जाम में आता है और इसलिए मैंने इसको अपने तरीके से समझाने कोशिस किया है कोशन 3-4 तरह के आएंगे और सब बन जाएंगे बिल्कुल भी चिंदा म किजेगा 21 मार्च और 23 सेप्टेमबर को दिन और रात बढ़ाबर होता है और इसको बोलते हैं इंग्लिप में 54 ओक देता हूं मैं यहां पर दिएक हिनौकस यह ilayные את देट पकर करके और सन के मुमेंट से मैं चीजों को समझाने की कोशिज करता हूँ बड़ा गौर से समझेगा बड़ा इंट्रेस्टिंग पॉइंट है और इसको जीवन बेवार में उतारने कोशिज कीजेगा और मैं अभी आपको उतारन से इसको समझाऊंगा भी बहुत ज़्यादा इंट्रेस्टिंग आपको लगेगा थोड़ा सा समझेगे 21 मार्च है दिन रात बड़ावर है मैं एक डेट ले लता हूँ कोई 30 सेप्टेंबर भी हम ले सकते हैं 21 मार्च है दिन रात बड़ावर है ठीक है न blow up और सुबर यहां पे है तो मैं अपनी सुबर बनायता हूँ इसको इस तरीके से सहन सुर्य यहां पे है और सुर्य की मुमेंट आप पंडिजी लोग जो गाओं वेगारा में होते हैं जो पत्रा वेगारा देखते हैं पत्रा का मैं मजागने उड़ा रहा हूं बहुत ही बैज्ञानिक चीज है और आज से नहीं हजारों साल से बना हुआ है और इसका सबसे वड़ा परमान यह है कि आपके जो आज का कैलेंडर है जिसको आप ग्रिगेरियन कैलेंडर कहते हैं यह नाम एक्जाम में कोशन पूशा के लिए यह निद्रेशा में ब्ताती है थीक उसे दिन हाओ उसे आपका हिंदू दर्म की पत्रा है ने को भूंता यह है और चाला से थोरा सा कौसिज कर रहा हूं सिसको ठोटरा श्रा शब्सक्तर गर्णाइं का समय आ गया तो यह जो नौथ व elkaar विने इंग्लिश कौने से इज़ें। यह सुर्ज की मुंवेंट है तो है और उसे वहां समझेगा तो सन 21 मार्च को है और सन यहां पर उत्रायन है यानि कि नौर्थ नौर्थ वर्ड मुवमेंट में है जब यहां पर आकर करके सीधे सीधे चमक्ती है और यह जो चमक्ती जगा देख रहे है 21 जून के आज पास बिलकुल ही कौन से रेखापे है करके रेखापे और यह समय होता है 21 जून होता है और इस दिन हम क्या मनाते है इस दिन हम मनाते है योगा डे मैं यहां पर लिग देता हूँ इसको क्या मनाते है यह योगा डे मैंने अगर अच्छे से नहीं लिखा है आप कोपी मच्छे से लिखेंगे मेरी डाइटिंग आप नहीं जाएंगे मैं बोल रहा हूं बड़े तरीके से और मुझे समझाने के लिए मुझे बहुत सारी बात है इसलिए मैं तेजी कर रहा हूं ठीक है तो क्या मुलाते है योगा डे और 21 जिन को होती है सबसे बड़ा दिन हो चुझा की suptake movement क्या है नोगष पर की तरफ न जा रहा है तो अगर उटा और भारत यहाँ पर दिखाई दे तो समझते हैं यहां पर की महीने में गर्मी थो होती है लेकिन मार्च की महीने में यानी उससे महीने में को फोल देते हैं जब्रत नहीं होती है उसके बाद की महींने में सुटर यहाँ झाल जाता है लेकिन जैसे जैसे सन नौट होता है उपर की तरफ हमारे सोट भी खुल जाते हैं क्यों कि बहुत ज्यादा गर्भी होती है बन्यान अगर पहन के रखें तो अच्छा है यह पता नहीं क्या-क्या खुलेगा लेकिन जो एसी में नहीज रहते हैं उन Dlatego dining अपना temperature का क्रीक फ вас उसमें ठणे में सब्सक्राइब जाते हैं दिखें संडी अब वरे नॉर्फोर्ट हो रहा आप देख लिए का घर उनको गर्मी पूरे भारत में भ्यानक तरीके से होता है बहुत भ्यानक तरीके से बहुत ज़्यादा गर्मी होती है और पूरा भारत का जो रीजन होता है भारत के साथ साथ दुनिया के सारे परदेश इस समय एक दम गर्मी में क्या बोलते हैं तबा तोड होते हैं, लेकिन Northern Hemisphere में, मैं ये बात जो इतनी तेजी से, इतने देर से बोल रहा हूं, उसके पीछे कारण क्या पता है, क्योंकि मुझे comparison करना है, ये बाते हो रही है कहां, Northern Hemisphere में हो रही है, लेकिन ठीक उसी समय Southern Hemisphere में क्या होगा, तो Southern Hemisphere जो ये मकर रेखा है, मैं यहां पर लिग देता हूँ, और यहां पर अस्ट्रेलिया है, यहां पर गर्मी ठंडी होगी, उतने ही कराके की ठंडी होगी समय, यानि कि जून महीने में हम गर्मी महसूस करते है, तो जून महीने में अस्ट्रेलिया ठंडी महसूस करती है, निजिलेंड ठंडी महसूस जून के महिने में, चीली का आदा से ज़्यादा भाग छंडी महिसूस करती है, जून के महिने में, क्योंकि वो साधन हमिस्फेर में है, लेकिन नौर्धन हमिस्फेर में हम सब गर्मी से उबल रहे होते हैं, सं के मुव्मेंट से समझ ये कैसे और विक्तिकाट जीवन में उसको उतारने की कोशिस किजे मैं एक पर रिफ्रेंस दे दिया हूं कि अप्रील, मई, जून में कितनी गरमी होती है तो देखिए समझा रहा हूँ आप बले इत्मिनान से समझे संको यहां से मूर्णा है मैं कलर दुस्वा ज्यादा नहीं बदल सकता क्योंकि यह थोड़ा सा की दिखकत है लेकिन उसे मैं आपको बाव बताता हूँ देखको सन को मुन्हाए अब सन यहां पिरक्नहाँ साॉद की तरफ चल रहा है तक सं क्या है साउद की सिर्फ लेता हzić सन क्या है रात हो गया तो सका मुमेंट समझ में चला अप्रिल मight जून जुलाई अगस सेतीबबर फिर से सन का मुमेंट क्या हो गया राथ क्या ब्राबर हो गया अगर बढाबरां आपंद दिन राथ क्यां डियान से आप समझेगा तो यूदा या कि एक्विनोक्स का डे है एक्विनोक्स का मतलब होता है दिन और रात बढ़ावर होता है तो इसलिए मैं बोल रहा हूं कि थोड़ा से इसको देख लिए तो जानते हैं कि जुलाई अगास सेप्टेंबर सन क्या है साउथवर्ड मुवमेंट में है और अगर सन साउथवर्ड मुवमेंट में तो आप देख रहा है कि दिरे दिरे गर्मी भी हमारे देश से उतर रहा है तो सेप्टेंबर तक मैं ये तो नहीं कराओ कि गर्मी खतम हो जाता है लेकिन हाँ गर्मी की चिलचिलाती जो मई महीने हो अब यहां पे देखेंगे, यह अक्टूबर है, यह नवंबर है, और यह दिसंबर है, ध्यान से देखेगा, सन यहां पे चल रहा है, और यहां पे सीधे-सीधे चमक रहा है, सन यहां सीधे-सीधे चमक रहा है, अब क्या होगा, वो देखेंगे, बड़े गोर से देखेगा, यहां पे गर्मी हो जाएगी, यानि कि जो मैने ठंडी लिखा, इसको मुझे काटना है, काट दिया मैंने, मिताया जानबुझकर कर कि नहीं, काटा हूँ, क्योंकि आप समझे हो क्या रहा है, यहां पे गर्मी होगा, और यहां पर मैने क्या लिखा था, उसमें गर्मी था, यहाँ पर क्या होगा, थंडी होगा, यानि कि अगर सन मकर रेखा के आसपास है, तो हमारे देश में या हमारे जगा में, यानि कि जो Northern Hemisphere है, वो बिलकुल थंडी सो होगा, और अभी का जो मौसम जब में वीडियो सूट कर रहा हूं, तो यह 2 December है, और 2 December का मतलब यह होता है कि सन कहीं न कहीं मकर रेखा के आसपास पहुँच चुका है, Southern Hemisphere में है, Southward है, और हम ठंडी महसूस कर रहे हैं, ठंडी महसूस करने रहे हैं, सब कुछ होने रहा है, आप जानते हैं कि यूपी, बिहार, हडियाना, दिल्ली, पंजाब की लाकाव में, डिग में क्या है, गर्मी है, South Africa में क्या है, गर्मी है, क्या बहुते हैं, अर्जेंटीना में क्या है, गर्मी है, क्योंकि वो साधन Hemisphere में है, सन यहां है, तो हां गर्मी है, और यहां पर क्या है, भारत में क्या है, ठंडी है, इंग्लैन में क्या है, फ्रांस में क्या है, ठंडी है है यह दिया है यहां पर सबसे बड़ी राथ यानि कि क्या Yap मटम सब्लाइब पहले लिए यहां कि पहले का थूरा सा एकाट udahiya अगे पीछ मेरे concept को समझें बताना चाहता हूं, 22 December को होते ही सबसे बड़ी रात, हमारे यहाँ सबसे बड़ी रात होगी, लेकिन इसके लिए क्या होगा, यानि साथोन हमेशफर वालों के लिए क्या होगा, सबसे बड़ी रात, तो यहाँ पर मैं अपने तरफ से लिख रहा हूँ, यानि सबसे बड़ी रात, अगर फिर भी बेटा समझ में नहीं आ रहा है, तो आप हमें कमेंट करेंगे, बिल्कूर अच्छे तरीके से वीडियो को बार बार देके, एकदम concept क्लिर हो जागा, सबसे बड़ी रात, और यह 22 December इस दिन होता है, सीट आयांत, यानि कि Summer Solicit, जो आप प पता है, Summer Solicit, Summer Solicit, 21 जोन को Summer Solicit, और 22 Summer को Winter Solicit, यह मेरे तरफ से, यानि कि Northern Hemisphere वालों के तरफ से, तो कि अपने तरफ से कल्कुएट कर रहा है, और यहां सूर जाया, तो इसको गर्मी लग रहा है, तो Summer Solicit, सिंपल है, अगर कभी कोशन पूछे ना, जब कोशन पूछा हुआ ह और गिश मायांत, कहँ बार कोशन पूछा है, जब भी कोशन पूछे न, सित आयांत कब होता है, तो ध्यान रखना थंडा कब परता है, तो थंबने दिसमबर में परता है, तो 22 दिसमबर को सित आयांत, अगर कोशन पूछे क्या बोलता है, गिश मायांत यानि कि Summer Solicit, अचा सबसे बड़ी राथ है किसके लिए साधुन एमिस्फिर के लिए एक बात बड़ा इंट्रेस्टिंग पॉइंट है इसको समझेगा दिल पर कोई नहीं लेगा बस समझाने के लिए बात कर रहा हूं ठीक है इसी समय 25 दिसंबर भी होता है मालू है आपको 25 दिसंबर किसलिए मनाया जाता है 25 दिसंबर किसमस डे मांते हैं पूरा दुनिया मनाती है सममाते हैं क्रिस्मस डे अब यह बाद बताई है जो सैंटा होते हैं सैंटा 25 दिसंबर को को जो हमें गिफ्ट देने के लिए आते हैं for due respekt मैं सब करे रिस्पेक करता हूं कभी मन में में मेरे कु जैकेट पहन का आते हैं वो हमारे लिए का मतलब Northern Hemisphere वालों के लिए आते हैं यानि कि जर्मनी जापान इंग्लेंड फ्रांस इसके लिए आते हैं यहां पे ठीक है उसके लिए अमेरिका हो गया जिसको युवेस उनाटर एस्टेट ऑफ अमेरिका उसके लिए आते हैं भारत के कि लिए लिए लेकिन क्या कि वही सेंटा 25 दिसंबर को यहां पे यानि कि यह भी तो 25 मनाएंगे अस्टेलीया नीजिलेंड साथ अफरिका क्या बहुते हैं चीली अर्जेंटीना यह भी 35 मनाते हैं यह भी तो पूजा करते हैं अपने तरफ से जो प्राकना करने की बात होती वो भी तो करते हैं तो क्या वहां भी जैकेट और तोपी पैंगे चुकि ये गर्मी का परदेश है, और जो हमारे मन में परतीक को सिथ किया गया परतीक का मतलब होता है, जो परतीकात्मक चीजें हमारे मन में सिथ किया गया रहा है, वो Northern Hemisphere वालों के तरफ से, तो इसी बजा स से उनको जैकेट पना दिया गया है लेकिन अस्ट्रेलिया वालों के लिए बहुत ज्यादा गर्मी का समय है तो वहां पर 25 दिसंबर जो है ना वह गर्मी में मनाएंगे और सेंटा उनका जैकेट और टोपी में अगर आएगा तो थोड़ा सा यहां पर सोचने वाली बात हो जा हाते थे तो उनको उस पूरों में रट्टा मारा दिया घा अरे सिर्फ आस्टेलिया होगा थंडी में मनाएगा अब बताईए अस्टेलिया बिलकुल ही मकर एका अस्टेलिया के बिलकुल बीचे बीच बजर्ती quickly ठीक नीचे, यहां बिलकुल ऐसा लगता है कि अधम दुनिया से कटा वा अस्टेलिया धूर्मि होगा, यहां थण्डा हो जाएगा, नहीं होगा, यहां ठंडी में मनाएगा 25 दिसंबर नहीं वो भी गर्मी में 25 दिसंबर या नहीं Christmas Day मनाएगा तो point यहां पर यह नहीं है कि कौन ऐसा देश है जो गर्मी में Christmas मनाती है point यह नहीं है point यह है कि sun का moment इस समय Southern Hemisphere में है तो Southern Hemisphere में करक रेखा और उसके आस पास के जितने भी पर्देश है जितने भी देश हैं जितने भी एरियाज है सब भ्यानक गर्मी को महसूस करेगा और चुकि 25 दिसंबर उसी समय आता है तो इसलिए वो भी क्या है गर्मी में ही Christmas Day अपना मनाएगा यहाँ पर देखे 25 दिसंबर है अब Sun को क्या है मैंने क्या कहा था कि वो कभी भी मकर रेखा से नीचे और करक रेखा के उपर उपर नीचे का मतलब मकर रेखा के South और करक रेखा के North नहीं जाएंगे यहाँ से फिर से Sun का मुमेंट होगा और मुमेंट को देखे वरे ध्यान से यहाँ पर देखे दिसंबर आप देखे जनवरी, फरवरी, मार्च यानि कि फिर सेतान वहीं जा लटका यानि कि दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च अब देखे यहाँ पर मार्च आ गया 0 यानि कि 21 मार्च जहां से शुरू किये थे वहीं आ गया यानि कि यह 3, 3, 6, 3, 9, 3, 12 छे बोलना चाहिए चुकि मैं बिहार से हूँ तो आप जानते हैं ठीक है 3, 3, 6, 3, 9, 3, 12 इस वार सुधार कर लिया है 6 बोला मैंने तो 3, 3, 6, 3, 12 हो गया यानि 12 महीने के सन के मुमेंट को आपको समझ में आ गया बड़े गौर से देखना चीजों को बड़े बहुत ज्यादा गिजिर मिजिर मैं समझता हूं लेकिन चुकि वह पढ़ाने के लेकर कि गिजिर मिजिर ऐसे नहीं है तो 3, 3, 6, 3, 12 सन का मुमेंट आपको समझ में आ गया ठीक है और किस तरीके से यहां देखो जनवरी, फरवरी, मार्च समझ में आ रहा है न और जनवरी जैसे ही है सन साउथ वर्ड हो जाता है मकर संक्रांती सन जो है न उत्रायन हो गया है जजमान पंडी जी इस तरीके से हम बढ़ते हुए चले जाएगा और एक्वेटर से कहां ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की तरह बढ़ते हुए चलेगा वैसे हमारे देश में गड़ी भी बढ़ते रहेगी देखो जनवरी धीरे धीरे उपर आ गया ठंडी हमारे पास बहुत ज्यादा है क्योंकि इसके आसपास अभी साथवर्ण हेमिस्फेर में ही है सन फिर फरवरी थंडी थोरी सी कम हुई हमारा स्वेटर जो हैना फूल से हाफ हो गया है जैकेट उतर चुके है लेकिन इनर अभी भी पहन रहे है ये बात में पंजाब हरियाना दिल्ली यूपी बिहार के चेतरों के बारे में बोल रहा हू अगर उससे बीच का चेतर की बात करे यानिकि 36 गर्ड या MP बारे में बात करे तो थोड़ा सा टेंपरेचर उनका ज्यादा होता है कंपरीजन टू मतलब UP विहार के या हर्याना पंजाब दिल्ली के चुरिए तो फरवरी हमारा इनर अभी भी है हमारे सरीर पे लेकिन करके हम अच्छे तरीके से गुम रहे हैं और फिर अप्रील में में तो जानते हैं आप क्या-क्या को लेंगे जो कि मैं पहले चर्चा कर चुका हूं तो यह हमारा इक्वेटर है और आप देख रहे हैं कि किस तरीके से एक्वेटर से हम चीजों को इनलाइज करते हैं जलवा यह को बदल रहे हैं लोग के खानपान के साथ-साथ हम वहां के जीवन बिभार को भी बदल रहे हैं है आप देखेगा एक्वेटर के आज-पास के रहने बारे लोग थोरे से लेजी होते हैं क्योंकि उनको परकृती की है Northern Hemisphere में तो वहां की लोग डिवलब जादा है किसलिए क्योंकि काम करने के घंटे उनके बढ़ जाते हैं ठकते कम है एक्वेटर में ठक जागा ना गरिमें तुम काम करो ठक जाओगे ठंडी में काम करो नहीं ठक होगे ठीक है तो कम काम जादा करते हैं ठकते कम हैं जलवाई नहीं करूंगा क्योंकि फिर वो उपनिवेश और सोशन और इतिहांस और इस तरह की घटना समाज सास्त्र और फिर इतिहांसिक चीजें मिलने जगेगी और फिर हमारा पूरा जोग्राफिक को से गरवर हो जाएगा तो मैं उतने ही आगर के रुख जाता हूं इतिहांस जब करने वारे लोगों को जिसमें जर्मनी जापान और रूस और अमेरिका और इंग्लैंड और फरांस की बात करते हैं सब की बात करेंगे कोई दूद का दूला हुआ नहीं है हम ही लोग हैं दूद के दूले हुए खेर चलिए आगया वरकत तो इक्वेटर आपको समझ में आ होता है कि यह लाइन कितने ज्यादा बेटरीन होते हैं यह आपको समझ में आ गया होगा यहां पर तो ठंदा और ठंदा है तो यहां पर जर्दा है यहां चोंड राए मने आअउगा चलि इक्वेटर के बाद हमारा अगला है सबस्क्राइब है कि यह होगा यह पड़ना की हाला कि आम सरी चीज मैं आपको यहां पर बता दूंक यहां आपका मकर रिखा और अस्व यहां पर अच्थ साव्त अफरिका यहां पर चाइना इस फ्रांग होगा यह सम्रम के आस पास यहां चमकリ हो तो हमारे यहां ठंडी होगा भारत चाइना इजिप्ट इस्पेइन फ्रांस जर्मनी पोलेंड क्या बोलते हैं इसको उनाइटेट किंग्डम आर्लेंड रसिया कजाकिस्तान मंगोलिया उनाइटेट कनारा यहां पर क्या होगा ठंडा होगा कब जब सन आपका 22 दिसंबर यान का का यहां ठंडा होग होगा चील नीजिलेंड यहीं पर ठंडी होगी पर गर्याइख तो आप जानते हैं कि हमारे होती है लेकिन जब हमारे खेलने के लिए तो गर्मी के वज़़े से कभी-कभी खेल भी रोग दिया जाता है इस बात को भी धिशान में रखेगा तो बहू सब समझ में आ जाएगा चलिए अब हम मैं देशांतर की तरफ बात करता हूँ ठीक है बीच में देशांतर ले आया था उसके बाद फिर मैंने आपको ये लैटी टुनल लाइन के बारे में जो भी बात मैंने बताया है वो सारे इसमें लिखा हुआ है आप एक बार वीडियो को करके पॉज करके और अच्छे से देख लिजेगा और उसको पढ़ लिजेगा ठीक है नोट्स भी बना सकते हैं चलिए इक्वेटर के बाड़े मैंने बता है नीमदाब का च्छेतर है और कौन-कौन से देश आते हैं ये सारी बात मैंने आपको या बता दिया किन्या कांगो इंडोन्योसिया ब्राजील सुमालिया क् Tibetan से सक्राव्षि Сजाने की अभी कर लिया तो आप इसको देखकर एंगार समझ लिजेगा अब चलते हैं हम देसांतर की तरफ देसांतर की तरफ चलते हैं मैं इस जब घर difficनव में टाइम में में चाप में मिन ताइम है आशुकरने से डिशांतर रेखा को हम कालकुलेट करते हैं डिशांतर रेखा कि पूर्व की तरह बढ़ते हैं तो यह इस्ठ है यानि कि स्टॉर्ण हमिस्टिर है अलाकि इसको हमिस्पिर बोलना सही नहीं होगा कभी-कभी पुर्वी गुलार्द यासे बाते हो जाता है और इसके इसके अगर अगर हम बात करें तो इसके 20 से सीधे एक्वेटर निकलती है ज आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा चोकि मैं दोनों को आज समझा दे रहा हूं दोनों एक्छांस को देशांतर आज समाख्त हो जाएगा ठीक है ना चलिए यह 0 डिगरी है और आप देख रहे हैं अगर इस 0 डिगरी और इस 0 डिगरी यानि कि अक्छांस का 0 इसको एक्वेटर भोलते हैं और देसांतर के जीमboys जिसको हम जीया म्त बोलते ह सै उसके हिंसाब से देखें तो भारत की स्थिती को पूर्व में और उत्तर में है अब देखे हैं हैं तो नहसे से अस किसको बताती है तारीक को बताती है, तारीक पे तारीक, हलाकि छोड़िए, मैं इसको अच्छे तरीके से भी बताने वाला हूँ, तो तारीक को बताती है, यह पास समझ में आ गया, चलिए, आगे बढ़ते हैं, आगे जब बढ़ते हैं, तो यह एक देसांतर रिखा है, ऐसे ऐसे करके खीचा हुआ है उपर यानि कि यह आप देख रहे हैं देशांतर रेखाओं में और एक चीज़ बड़े गौर से देखेगा जो खीची भी रेखा है यह सारे के सारे पोल पर आखणके एक जगाई कठा हो रहा है नौर्स पोल और साउथ पोल दोनों जगा एक जगाई कठा हो रहा है तो अगर एक जगाई कठा हो रहा है तो हम यहां पर क्या कहते हैं कि दो देशांतर रेखाओं के बीच में जो मैक्समुम डिस्टेंस होता है वो कहां पाया जाता है तो बड़े गौर से आप देखेगा हलाकि जो मेरे से पढ़े हुए है वो इस कोशन का सॉल्व कर देंगे कि दिखाने के कुछ कोसित करता हूं कि मैं मिỡ़ाता हूं ठीक है दो देशांतर रेखाओं के बीच के दूरी maximum होती है तो यहां पर भी 111 किलोमेटर में कर देता हूं हाला कि मैं आपको बता दू अगर कहीं आप किताब में पढ़ेंगे कि 111.24 या 34 किलोमेटर तो वो गलत नहीं है बिल्कुल सही है लेकिन 111 किलोमेटर इसलिए बताया क्योंकि यह आपका यह सिमलर हो जाएगा दो अक्छांस रखाओ के बीच में दूरी 111 किलोमेटर दो देसांथा रखाओ के बीच में दूरी 111 किलोमीटर इससे क्या होगा कि आपको अलग से रटा मारने की जरुबत नहीं पढ़ेगी तो देसांथा रखाओ के बीच की दूरी को गोंगर कहते हैं और वो कितना किलोमीटर होता है 111 किलोमीटर दो कोशन तीशा किलोमीटर तीशा कोशन दो शills रिखाओ के बीच का मैक्सिमम जो टुरिस्टoba होता है तो जो rotor πिझ का में हमेश सीचुईशं के आच कहा हुआ है तो इसकी सबसे उत्री गुलार्द में मैप आपको दिखाई दे रहा है अच्छे तरीके से अभी आप आप चांस करके आए हैं अभी आप देशांतर करेंगे चलिए ठीक है अब पॉइंट है कि देशांतर रेखाओ में कितने कितने देशांतर रेखाए है इसको समझने का बड़ा आसा आपको मालूम है मैं तो सिर्फ आपको कुछ बाते बताना चाहता हूं तो अगर एक स्फियर की बात कर ले या एक सरकल की बात कर ले तो इसमें कितने दिग्री होते हैं तो इसका मतलब यह है कि देशांतर रेखाओ की संख्या भी कितना होगा 360 तो धियान रखेगा देशां तो जब से यह 0 degree है यह 0 degree इसको गिन्ती करके तो अब धियान में रखना बालबात है कि चरवा गिन्ती करके बताईये तो मैं आपने अन् sulfur आप से 360 बता दिया गिन्ती करके बताईये तो मैं गिन्ती करके बताता हूं बड़े गर से देगा यह 0 है तो 101 2 3 4 5 579 111 1213 14 15 करकर एक सो असी तक जाता है यह एक सो असी डिगरी है ठीक है यह जो लाइन है यह जो सबसे साइड बला लाइन है एक सो असी डिगरी है ठीक उसी तरीके से एक दो तीन चार पांचो साथ आतना उतस करके ये भी 180 तक जाता है 180 दिग्री तो ये भी क्या है 180 दिग्री है द्यांस समझेगा 180 तो 180 180 कितना हो गया 360 यानि कि अब हम इसको जैसे जोरे थे हमने अच्छांस में उसी तरी के दिसांतर में जोरेंगे तो आप ओलेंगे 360 तो हो गया सार नहीं ये गलत हो जाएगा ये एडिशन क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा तो क्या एडिशन सहीर होगा ध्यांस देखिएगा 180 और 180 कितना हो गया 360 360 हो गया हमारा तो काम हो गया लेकिन काम नहीं हुआ ये बीच वाला जो है ना इसको तो नहीं जोड़े 0 degree तो ये इसको एक लेंगे ना तो कितना हो जाएगा 360 तब तो 360 रखाए हो गई और यहाँ पर कोई point भी नहीं है 90 degree की तरह कोई point रहकर करके इसको minus कर दे तो 371 में से 2 हो जाए minus हो जाएगा ऐसे भी बात नहीं है तो फिर क्या बात है तो फिर बात ये है कि जो 180 रखाए है वो 2 रखाए नहीं है वो 1 ही रखा है 180 रखा क्या है एक ही रखा है तो एक ही रखा है यानि कि 2 बार जो 180 हमने जोड़ा वो गलत है हमें एक बार 180 और एक बार 109 से जोड़ना चाहिए क्योंकि दोनों एक ही रखा है तो यहाँ पर हम एक minus कर देते हैं इसको हम नहीं हटाएंगे क्योंकि ये क्या है ये 0 degree है मैस क्या करेंगे 180 का मैनेश कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा 360 हो जाएगा 360 अब बोलेगे सार इतना ने 180, 180 किये हैं कि समझ में नहीं आए कोई वात नहीं समझ में नहीं आया ये हमारे पास समझ लो Petersburg है गलोब है यहाँ पर मैने बनाया यह कि जीरो डिग्री यहां पर क्या बनाया जीरो डिग्री और यहां पर मैं बनाएंगा एक देखिए जीरो डिग्री से जब एक दो तीन चार पांचो साथ आपनादस करके यहां पहुंचते हैं इस जगह पे तो 180 होता है अंगली मैं एसी रखूंगा ठीक है और फिर जीरो इसतरीके से एक ही रहा उसी तरहें चीक लिग्री भी एक जीरो समझा गया इसको अगर तोड़ देंगे और फैला देंगे तो यह जो एक से यहां पे बना रहा हूं च्छुट करकर पहल जाहां तो यहां और यहां दिग जाएगा लेकिन है चुकि यह ग्लोब एक ही तो ससी तो यहां पर एक सोसी एक सोसी त्यूसोसाट तो hacia 310 डिग्री 3152 बढ़ मैं ने जोड़ लिया जो कि गलत एडीशन है तो उसमें से कि एक ४ाइन्स-क यूद टीन-133ंच तो कितने अथ सांतर रखा होगा है परहैं 360 किसेolutionर 19 कितना 111 ठीक है दूरी को क्या खाते हैं गोरे मैक्समुम दूरी कहा होगा दूरी संतर रेखाव के बीच में तो वह होगा एक्षाण्स के इंसाब से उतरी गुलार देसांतर के नहीं आगे बढ़ें आगे बढ़ते हैं ध्यान से समझियेगा मेरी बात बड़े ध्यान से देखिये आप अगला पॉइंट क्या है जो मैं आपको बताने वारा हूँ कि देसांतर रेखा टाइम को कल्कुलेट करती है तो किस तरीके से time को calculate करती है और किस तरीके से हम इसको देखते हैं वो भी और भारत का time कैसे calculate होता है वो सब बताएंगे हम आपको यहां से तो उसके लिए मुझे सब को मिटाना पड़ेगा तो मैं सब को मिटाता हूँ एक बाद धाल रखेगा यह GMT line है ठीक है GMT line और मैं आपको होता दूँ कि GMT line से जब इस्ट के तरफ चलते हैं तो पलस होता है और वेस्ट के तरफ चलते हैं तो माइनस होता है यह पलस माइनस मैट का पलस माइनस नहीं है यह दर असल चुकि जो लिखने का करम है वो एक, दो, तीन, चार, पांचे, साथ, आठ, एक सो असी है तो यहाँ पर एक, एक, एक होते जा रहा है इसलिए पलस है यहाँ आपर लिखने का बात है एक, दो, तीन, चार, पांचे, साथ, आठ, उल्टे लिखा रहा है न यानि कि दिख रहा है कि एक-एक माइनस होते चला जा रहा है न आठ में से गया माईन, शाथ, शाथ में से कैछे तो इसलिए माइनस है, और पुछ नहीं है, इसको बाद ध्यान रखेगा यह पलस माइनस सिर्फ आपको लिखने के लिखावट के हिजाब से है, इसलिए आप द जिसको बोलते हैं अमेरिका को मतलब उनाइटेर इस्टेटेट ऑफ अमेरिका क्यों गोल रहा हूं कि वह चाहता है पूरे दुनिया में और ये बात संच है इसको को जुटला नहीं सकता है लोग बोलते हैं चाइना उसके बराबर में खड़ा है तो मैं मानता हूं इस बात को आटाराश्पती बन जाने का मतलब होता है दुनिया का सब से सकती सालिक्ती ऐसा आप अखवारों में लिखते हुए जरूर देखे होंगे चलिए ठीक है यह से कंपैरिजन करना है तो उससे करेंगे क्यों चोटे लोगों से करेंगे कनादा से क्यों करें ठीक है तो अम कि कैसे निकालते हैं और किस तरीके से चीजों को हम कल्कुलेट करते हैं भारत के परिप्रक्ष में भी देखने की बात करेंगे ध्यान रखिएगा मैं सब को मीटाता हूं अब ध्यान रखिए एक बार बता यह बदा सिंपल सा पॉइंट है कि पिर्थ भी अपने अक्सिस पे अक्सिस समझते नाक्ष पे चुकि मैं अभी उनिवर्स पर हाया नहीं हूं लेकिन मैं जानता हूं कि कुछ-कुछ बाते आप पहले से जान रहे होते हैं कुछ-कुछ चीज़े आप पहले से सम नह contributors करेदा और 24 गंटे में भूम जाती है तो मैं यहां पे लिखता हूं 24 आर्च मे अर्थ जो एना रोटेट कर जाती है और अर्थ 24 आरण में रोटेट करती है तो कितनी के 120 कि कि 1982 कि अरे भईया कितने द्सांतर रहा है 360 और आर्थ एक बार पूरा रोटेट कर गया तो कितना रोटेट करेगा 360 टिक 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 पूरी घारी का सकेंड एक बार रोटेट कर गया कितना रोटेट कर गया 360 डिगरी रोटेट कर गया मानते हो ना इस बात को घूम जा एक बार कितना rotate गया? 360 तो कितना rotate कर गया? 360 यानि और चुविस घंटे में 360 डिगरी rotate कर जाता है तो इसको मैं cross करता हूँ 360 को क्या करता हूँ? cross करता हूँ कितना आएगा? चौविस एक मरत्बे 24 और उसके बाद उपर 6 में से 4 गया 2 तीन सी दो गया 1, 12, और नीचे आगए गया जेरow, तो 24 पचे, 120, आनि 15, यानि कि 15 बार में कट जाता है, 15 बार में कटने का मतलब ये होता है, कि 1 घंटे में 15 डिगरी, आनि कि 1 घंटे में 1 बेसी बेसी 1 अर्ड, 1R एक घंटे में फिर्थ भी कितने degree गुम जाएगी 15 degree ये गोई exam का question है exam का question में बताते चलता हूं कितने देसांतर रेखा है 360 exam का question है ठीक है पके एक घंटे में कितने degree होते हैं 15 degree exam का question है अच udah एक घंटे में 15 degree तो एक मिनट में कितने degree तो चुकि इसको निकालना बड़ासान है एक घंटा बड़ावर साथ मिनट और 15 डिगरी होता है तक 15 के साथ यानि कि 4 मिनट स्री चार डिगरी बड़ावर कितना एक मिनट मैं आपर एक मिनट कर देता हूं सुममें आया कैसे एक घंटा बड़ावर 15 यानि साथ मिनट में 15 डिगरी तो एक मिनट में कितना डिगरी तो 25 के साथ एक मिनट में 4 डिगरी सिंपल और नगीरी और स्ट अब इन चीजों को बड़ा उल्टा तरीके से से बात कर रहा हूं एक मिनट में चार इसको मैं कल्कैट ही कर लेता मैं अपना मन से करने कोशिश किया था calculate कर नहीं ठीक है पन्द उच्व को 7 यानि एक डिग्री में 4 मिनट मैं गलत तब से बोल रहा था माफ कीजेगा मैं तब से गलत बोल रहा था बिल्कुल माफ करेजगा एक डिग्री में 4 मिनट ठीक है तो घंटा है यानि कि 2 गंट में कितने डिगْरी में Hadill ग्जान का कॉस्षण है तो कि 10 कि पूरा का पूरा चीज समें दूब कर अगर एक घंटा बढ़ावर एक टाइम जोन होता है तो इसका मतलब होता है कि भारत पूरे दुनिया में कितने टाइम् Taylor है 24 टाइम जोण है अड़े घंट आप एक टाइम हो रहा है कितने घंटे होते हैं 24 गंटे तो कितने टाइम जोन आप रिल वे घरी नहीं देख रहे हैं कितना बजाता है ते इस बज़ के उन सच मिनट रहें को बाद जडिए हुच़ा हुआ ह divergence किर कने होंते किस के पास तो दियां रखिएगा सबसे ज़्यादा कर 210 그럴ांस है exponent 11th 1 तो आप बोलेएं कि सबसे छोटा कंट्री है मतलब स्वर्डा कंट्री है और ट्वश्थ की से त्थि के से क्यों इस부 हो ΧाटStory 224 उस दौर में क्या म fav पर छोड़ा किया था उन जगाओ को fan color शोरा नहीं था तो और उन जगों को fan从没 fine नहीं था, तो इसलिए फ्रांस का, या, sorry, छोड़ा नहीं है, तो इसलिए कितने टाइम जोन होगा है, 12 टाइम जोन, रसिया के पास कितने टाइम जोन है, रसिया के पास कितने टाइम जोन है, 11 टाइम जोन, ठीक है, रसिया के पास, तो पहले नमर के फ्रांस, दूसरे नमर प इसको बोलते हैं अंतराष्ट्रिये इंटर्नेशनल डेट लाइन ये वी एक्जाम का कोशन है इंटर्नेशनल डेट लाइन अंतराष्ट्रिये तिथी रेखा अंतराष्ट्रिये तिथी रेखा और ये कोशन एक्जाम का अंतराष्ट्रिये तिथी रेखा अब यहां पर पॉइंट है कि ये एक्जाम का कोशन अंतराष्ट्रिये तिथी रेखा है ये क्यूं अंतराष्ट्रिये तिथी रेखा है बड़ा ध्यान से रखेगा हां एक्जाम तो आप ठीक करके आएगे मैं इसको मिटाओंगा भी आप ध्यान रखेगा आप लिखते हुए चलेंगे ठीक है तो बेरिग एस्ट्रेट से घुजरती है इंटरनेशनलर डेटलाइन अब पॉइंट यह है कि इसको इंटरनेशनलर डेटलाइन क्यों बोलते हैं बड़ा ध्यान से देखेगा और पलस माइनस का भी चीज मैं आपको समझाऊंगा यहां पे ध्यान रखेगा मैं मीटाता हूं इसको ठीक है देखो यह 0 डिगरी है और य 180 डिगरी यहां से 15 से भाग दे दीजिए 12 घंटा 12 फिर उसी तरीके से 180 डिगरी इधर है एक घंटा बड़ावर तो 12 घंटा समझ में आ रहा है आप आप बोलेंगे सार दोनों तरफ एक सोसी ले लिए अरे दोनों लाइन तो एक ही है ना हम यहां पे नहीं दिखा पा रहा ह है तो थीया है दो सो अजकली लिए करने एक से अच्छे तरीके समझ देबी जाएगा एक और बात यहां से बताता हूं और यह इंटरेश्टिंग पॉइंट मतलब यह exam में question side नहीं आया है, अगर आया है तो इसको आप देख लीज़ेगा, interesting point का है, चुकि यह plus में है, यानि कि 0 से जब हम east के तरफ चलते हैं, तो यह minus है, यह बात आप जानते हैं, तो 180 degree में अगर कोई boat, चुकि यहां bearing straight है, अगर कोई boat पे है, अपने ship पे है, और यह यहां से, यानि कि इस जगह से 140 degree को cross करता है, अब इस जगह से 140 degree को cross करेगा, तो कहां निकलेगा, यहां निकलेगा, तो अगर यहां पे 28 तारिक है, 28 तारिक है, तो यहां पे कौन सा तारिक होगा, यहां 27 तारिक होगा, क्यों, क्योंकि एक पूरा 24 गंटा, माइनस होज़े क्योंकि यह माइनस में है और यह प्लस में है तो पूरा 24 गंटा डिफरेंस हो जाता है 180 सी डिगरी को गुजरते ही इस बात को आप अच्छे तरीकर से ध्यान में रखेंगे इस बात को अच्छे तरीकर से खांगे तो हमें भारत का time line है 530 gmt भारत का Time line क्या है 530 gmt है भारत का timeline ठीक है चलिए तो हम यह देखते हैं कि हमने भारत का timeline 530 ही क्यों रखका यह देखते हैं ज्योंकि 0 degree से हम समय को क्या करते है calculate करतें यह मानक रेखा है अगर यह बात मैंने शुरू में नहींग बतारा जिरो डिग्री जो प्राइम मेलीडियन है क्या है मानक रिखा है और यहीं से समय को क्या करते है क्लिकुलेट करते हैं तो जरा देखते हैं कि हम कैसे करते हैं देखिए 530 GMT है और अगर 530 यानि 5 तो 5 गंटा 30 मीनट GMT से भारत आगे है तो कितना डिघिड में हम किस से गुना कर देटे हैं ? 15 से गुणा कर देते हैं, 15 डिगी से क्यों 15 अगर वल्र시면 1 कौंग, 15 गंटा विज़ू 12 noon,as報 25 सार्य गंटा 65 और 10 कितना है सारेश WOW तो सारे 60 डीड नो तो कितना हो गया? सारे 50 बारा साथ धेक आड और ये हाफ का हाफ आ जागा सारे 81 डीग्री सारे 81 डीग्री आपने नाम सुना होगा ये भारत का standard timeline है भारत सरकार इसको follow करता है हम सब इसको follow करते हैं चाहे आप हो क्या बहुते हैं और नाचल पर्देश में चाहें गुजरात में हो अब दोनों के बीच में जो दो घंटे का अंतर वही बताएंगे तो सब फॉलो करता है यानि कि अगर मालने जाए कि यह एक ऐसा लाइन है जो भारत का टाम लैन है तो यह 82 अगर आपको पता है कि हम कितना घंटा आगे है जिरू डिगरी से तो बड़ा सिंपल है मैं इसको उदर को मीटाता हूँ उदर चाहिए उसको मैं रहने देता हूँ ताकि आप कंपैरिजन कर सके आपको पता है तो यहाँ पे साथ डिगरी ब्राबर कितना मिनट होगा 28 मिनट और यह हाफ डिगरी ब्राबर कितना मिनट होगा और यहाँ कितना हो गया तीज मिनट और चुकि पलस में हम आए तो पलस तो दोणों ऑप देखें दोनों तरीके से आपको समझ में आ रहा है कि भारतissent का किम प्रिकसी सिंट को रखम तो दूज अ गया सब तो सारे 5 घंटा आगे है तो कितना डिगरी है सारे 82 डिगरी और अगर सारे 82 डिगरी आपको पता है तो कितना घंटा आगे है तो भाग कर दिए और इस तरीके से पूरे दुनिया का टाइम में आपको निकाल सकते हैं या तो आपको ये पता हो कि वो दुनिया का देश कितना घंटा आगे है 0 डिग्री से या कितना घंटा पीछे है या पिर आपको ये पता हो कि वो देश कितने डिग्री पे है अगर दोनों में सो को एक बात पता हो तो एक डिगरी विड़ावर चार मिनट और पंदर डिगरी विड़ावर साथ मिनट यानि एक घंटा करके इस दोनों एक वैरियेवल्स को ले करके आप पूरे देश के टाइम को निकाल सकते हैं पूरे देश के टाइम कॉप निकाल सेकते हैं, कोई दिक्कत नहीं हो, अब अगला पॉइंट यहाँ पे है कि भारत में सारे बिरासी ही क्यों चुना, या सारे पांच घंटा ही क्यों चुना, तो बड़ा सिंपल है, देखिए, भारत का जो इस्टोर्ण मुस्ट पॉइंट है जो की अरणाचल परदेश का, आप जानते वलांगू या किविथू है, और बेस्टोर्ण मुस्ट पॉइंट है, जो गुजरात का आप जानते सागर माथा है, इन दोनों के बीच में लगवग 67 से 98, ये देसांतर रेखा है, देसांतर रेखा, इस्ट है, E और E, दोनों E है तो 67, 98, देसांतर रेखा है, यहाँ पे ध्यान दीजेगा, दोनों के बीच में कितने डिगरी का अंतर है, तो दोनों के बीच में आप अगर कल्कुलेट करेंगे, तो लगवग 30 डिगरी का अंतर आएगा, कितने 30 डिगरी, देखू ना, 67 से 98, उसमें पॉइंट कुछ मतलब कितना हो गया, कितने घंटा, तो दो घंटा, दोनों के बीच में कितने घंटे घंटा रहे, दो घंटा, और यह एक्जाम का कॉस्चन है, एक्जाम का कॉस्चन क्या है, कि अर्माचल पर्देश से ले करके, और अगर गुजरात के बीच में घंटे दूरी की बात करें तो कितने घंटे की दूरी होती है, तो दो घंटे की दूरी होती है, कितने घंटे की, दो घंटे की, ये दो घंटे की दूरी ट्रेन से, एरो प्लेन से नहीं होती है पेटा, ये पिर्थिवी की रोटेशन की दो घंटे की दूरी है, कहने का मतलब क्या है, बड़ा ध्यान से सम वजेगा कि अगर अर्माचल पर्देश में सुर्योदय सुर्योदय पांच वजे होता है तो गुजरात में सुर्योदय साथ वजे होगा और अगर अर्माचल पर्देश में संसेट संसेट अगर तीन वजे साम में हो जाता है तो गुजरात में संसेट पांच वजे साम में और इसको कभी भी अगर जाचना है तो फोन से बात कर लेना लेकिन फोन से बात कम करना जब या तो एकदम सुवा हो रहा हो या एकदम साम हो रहा हो और आप फोन करके जो गुजरात में अगर कोई लोग आपके रर होंगे तो आप अंदाजा लगा लिजेगा फोन करके कि होगा अगर आप अर्थ भारत के बीचो बीच है अगर आप गोहाटी में हैं अगर आप अर्माचल पर्दिश में हैं अगर आप अगर मद पर्दिश में है तो सन आपके बीचो वीच में होगा और माचल पर्देश में है तो सान आपके बिलकुल इस्ट में होगा तोहाँ जब फोन लगाएंगे आप गुजरात में है और साम का समय होगा तो सूर्ज आपके अगदम मतलब क्या होगा अबाउट टू सेट यानि की सुर्यास्त होने वाला होगा और गुजरात फोन लगाएंगे तोहाँ बोलेगा नहीं सूर्ज तो यहां चमकरा है क्योंकि आप से यानि की मिडिल इंडिया से एक घंटे बाद सूर्ज अस्त होगा और अरुनाचल पर्देश से दो घंटे बाद एकस्पेंशन है यानि कि देसांतर ये विस्तार है भारत का उसके बीचों बीच का छेत्र परता है सारे बिरासी इसको कल्कुलेट करना है तो आप यहां पर ऐसे कर सकते हैं 6798 इसमें कुछ डिगरी भी है उसको आप जोड़ सकते है आठ साथ 15 का पांच आता है एक उन्हें आए सारे लटाशी को चुना है जो कि कल्कुलेट करके वी हमें आप बता दीए और यहीं का छेत्र कहां से गुजरती है तो एक्जाम को सबकूस्थartet एंप से इलाहाबाद के नैनी पांच राजयोसा गुजरती है तो Seb美味 share पी जिसको आप इंडियन इस्टेंडर्ट टाइम लाइन क्याते है यह भारत के पांच राज्यों से गुजरती है और मुखरूप से एक्जाम के कोशन में मिर्जापूर या नेनी होता है जो की उत्तर परदिय से परता है इलाहबाद के पास वहां से गुजरती है तो आपने क्या यह एक्जांपल आपके comment के लिए मैं छोड़ता हूं comment box में हम आपको कुछ देंगे या फिर जब shift देंगे तो आपर हम कुछ बनाने लिए पताएंगे कि आप इसंको समझे की नहीं समझे मैं मैं फिर से अब बता दू कि इसको समझने के लिए आपको एक डिग्री बरावर चार मिनट और पंद्र डिवर एक घंते वाली जो कॉंसेप्ट है उसको रखिएगा थोरा सा मैथ है और बड़ा सिंपल मैथ से भाग और गुना जोर और घटाओ का मैथ है इस से ज़्यादा और हम लोगों ने कर लिया सब कुछ कर लिया तो यहां पे अक्षांसर देशांतर को में आप रोखते हैं आप इस वीडियो को देखेगा अगर आपको बहुत लंबा पढ़ गया आपको लगेगा कि नहीं दोनों को समझना बहुत मूस्किल है तो आप हाप-ाप करके आप देख आप